Hello students, welcome back. New question, question number four, exercise six point three. देखो क्या कह रहा है, सिंपल क्वेश्चन है, prove that the following function do not have maxima और मिनिमा। सेम क्वेश्चन है, इसमें मैक्सिमा मिनिमा नहीं है, ये आपको प्रूव करके देना है। तो देखो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में अगर करता हूँ f x equals to e x, okay, यहाँ हम डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x, f dash x कितना हो जाएगा, ई एक्स का ई एक्स हो गया और एक्स का क्या हो गया, वन हो गया। ठीक है सर, अब हम क्या करते हैं sir, put f dash x equals to zero, अगर इसको जीरो पुट करेंगे तो ई की पावर ई एक्स हो जाएगा। अब आप मुझे बताओ, we know exponential can never be can never be in zero, exponential कभी भी जीरो नहीं हो सकता। So x does so x does not have any value that x belongs to R। ऐसी कोई वैल्यू नहीं है मेरे पास जिसके ऊपर ये आ सके और मैं क्या कह सकूं कि f dash x equals to zero है, ऐसी कोई वैल्यू नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो मैं क्या कहूंगा यहाँ पे, therefore therefore f has not a maxima and minima. बताओ समझ में आया कि हाँ सर। तो देखो एक्सपोनेंशियल में क्या होता है, देखो जीरो आ गया, क्रिटिकल पॉइंट नहीं निकाल सकते, जब क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं निकलेंगे तो मैक्सिमम मिनिमा नहीं निकलेगा, और ये नहीं निकलेगा तो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू भी नहीं निकलेगी। क्लियर हो गया? ठीक है, सेकंड पार्ट देखो इसका, इजी इजी से क्वेश्चन है, ज्यादा हार्ड नहीं है। G x equals to log x हो गया, सेम क्वेश्चन है, डिफ्रेंशिएट करो with respect to x, g dash x कितना हो जाएगा सर, लॉग एक्स का होता है वन बाय एक्स, ओके। अब पुट करो g dash x equals to zero, तो one by x equals to zero हो जाएगा। अब अगर मैं एक्स को यहाँ भेजता हूँ तो जीरो इक्वल्स टू वन आ रहा है, that is not possible, that is not possible. अगर ये पॉसिबल नहीं है मेरे पास और मैं ये कह सकता हूँ here x belongs to R, here here c है, x has not a value, has not a value that x belongs to R, ऐसी कोई वैल्यू नहीं है जो मैं यहाँ पे पुट कर सकूं और मेरे पास जीरो निकल सके, such that f x f dash x equal g है ना, g dash equals to zero. भाई जी डैश एक्स इक्वल पे मेरे कोई वैल्यू जीरो आ ही नहीं रही, जब मेरे पास जीरो नहीं आ रहा तो मेरा क्रिटिकल पॉइंट नहीं निकलेगा, जब क्रिटिकल पॉइंट नहीं निकलेगा तो कंडीशन not possible है। तो यहाँ पर मैं वही लिखूंगा, therefore G has not a maxima and minima. बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। ये हो गया सेकंड पार्ट कंप्लीट। अब आ जाओ थर्ड पार्ट पर। थर्ड पार्ट अपन लेंगे h x equals to x cube plus x square plus x plus one. Okay, वही चीज है, डिफ्रेंशिएट करो with respect to x, h dash x equals to three x square होगा प्लस टू एक्स होगा प्लस वन होगा। यहाँ तक क्लियर है सारी बातें? हाँ सर यहाँ तक तो क्लियर है। अब आगे सुनो, एच डैश आ गया आपके पास, ठीक है, put h dash x equals to zero put किया आपने, three x square plus two x plus one equals to zero, ठीक है सर। यहाँ अब देखो, अब आपको क्या दिख रहा है सर, यहाँ पे सर यहाँ पर दिख रहा है कि हमें यहाँ पर मिडिल स्पीड को लग नहीं रही, क्योंकि बीच में ऐसी कोई वैल्यू नहीं बन रही जिसका मल्टीपल जो है थ्री हो और उसका एडिशन सब्ट्रैक्शन क्या निकल जाए, टू निकल कर आ जाए, ठीक है सर। तो क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन में, हम इसको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाएंगे। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला समझते हैं ना आप लोग, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला सीखा था आपने, ये वाला x equals to minus b plus minus root b square minus four a c upon में टू ए, वो फॉर्मूला लगा के मैं इसको ब्रेक करने की कोशिश करूंगा। तो ये आपका a होता है, ये आपका b होता है, ये आपका c होता है। तो फॉर्मूले के हिसाब से देखो, माइनस का two plus minus root b का स्क्वायर माइनस फोर ए और c upon में क्या आया आपके पास two a, two into three, ठीक है सर। टू टू ज़ा फोर माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व अपॉन में टू थ्री ज़ा सिक्स। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर समझ में तो आ गया ये। अब आगे आ जाओ आप, कितना हो जाएगा ये x equals to minus two plus minus, और ये कितना आया माइनस का एट अपॉन में कितना आ गया सिक्स आ गया, ठीक है सर। यहाँ तक क्लियर हो गई होंगी सारी चीज़ें? हाँ सर क्लियर है। अब मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, अब मैं ये कह रहा हूँ आपसे, ये जो आपके पास वैल्यू निकल कर आई है x की, ये जो आपके पास वैल्यू निकल कर आई है, आप देखो इसके अंदर अगर मैं माइनस को सॉल्व करूँ ऐसे, तो मैं root eight multiply root minus one लिखूंगा। अब आपने फिफ्थ चैप्टर पढ़ा है क्लास इलेवेंथ का, ओल्ड बुक के साथ कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा है आपने? सर बिल्कुल पढ़ा है। इसमें ये आयोटा बन जाता है सर बिल्कुल। अब ये आपके पास क्या है, it have no real root, इसके अंदर क्या नहीं है, कोई रियल रूट्स नहीं है। अगर आपके पास रियल रूट्स नहीं है तो आपके पास सॉल्यूशन में क्रिटिकल पॉइंट भी नहीं निकलेंगे सर, नहीं निकलेंगे। सो यहाँ पर जो वैल्यू निकल के आ रही है x not belongs to real number, कोई भी ऐसा वैल्यू नहीं है जिसके अंदर रियल रूट निकल, not belongs to real number हो गया, हाँ सर रियल रूट। अगर ऐसा हो गया है तो हम यहाँ पे कह सकेंगे it have not possibly a critical point. अगर इसके अंदर कोई क्रिटिकल पॉइंट नहीं निकल पा रहा है आपके पास, क्योंकि ये रियल रूट नहीं निकल रहा है, तो हम क्या कह देंगे सर, हम ये कह सकते हैं यहाँ पे therefore Therefore h has not a maxima and minima. बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर समझ में आ गया। तो यहाँ पर भी सॉल्यूशन नहीं होगा और यहाँ पर भी क्रिटिकल पॉइंट नहीं निकलेंगे क्योंकि आपके पास आयोटा आ गया, रियल रूट नहीं निकल पाएंगे आप। क्लियर है? तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर। एंड आप इस तरीके पहले वाले की तरह भी लिख सकते हो, हमने ऐसे जीरो निकाला था ना इसके अंदर कि हमारा जो फंक्शन है वो किसी भी वैल्यू पर जो है एफ डैश पे जीरो नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी शो करके लिख सकते हो। क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीटेड।